नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ restaurant style paneer masala recipe. अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो पनीर मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिए हैं और इसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप इसे अपने पसंद के अनुसार बड़े टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। हमने इसे इस तरीके से कट किया है। इसके बाद हमें थोड़े से पानी गर्म करना है। पानी को हम बॉईल नहीं करेंगे, बस थोड़ा गर्म होना चाहिए। पानी हमारा गर्म हो चुका है तो इसे एक साइड में रखते हैं और सबसे पहले पनीर को फ्राई करेंगे। तो इसके लिए हमने एक कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम कर लिया है और इसमें हम पनीर को हल्का फ्राई करेंगे। पनीर को आप ज़्यादा फ्राई ना करें, ज़्यादा फ्राई करने से ठंडा होने के बाद जो है पनीर हार्ड हो जाता है। तो इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। बस इस स्टेज तक हम पनीर को फ्राई करेंगे। पनीर हमारा फ्राई हो चुका है तो इसे निकाल करके जो हमने पानी गर्म करके रखे थे उसमें हम डाल देंगे, जिससे कि इसका सॉफ्टनेस बना रहे। यहाँ हमने पानी में इसे डाल दिया है। तो इसके बाद अब हम चलते हैं प्याज को पहले फ्राई करेंगे। कढ़ाई में जो हमारे तेल बच गए हैं उसी में हम इसे फ्राई कर लेंगे। प्याज के कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। प्याज का कलर चेंज हो गया तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड करेंगे 10 से 12 लहसुन, दो इंच अदरक और एक हरी मिर्च। यहाँ हमने हरी मिर्च को तोड़ करके ले लिया है और इसे दो मिनट के लिए इसके प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। और लहसुन अदरक भी फ्राई हो चुका है तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे 10 से 12 काजू। इससे paneer ki sabji में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप पनीर मसाला बनाते समय काजू ज़रूर ऐड करें। यहाँ प्याज हमारा फ्राई हो चुका है तो गैस का फ्लेम ऑफ करते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और प्लेट में निकालने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
प्याज ठंडा हो चुका है तो अब इसका पेस्ट तैयार करेंगे। और इसके साथ ही यहाँ पर हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया और इसे भी हमने रफली चॉप कर लिया और इसकी भी हमें प्यूरी बनानी है। तो चलिए पहले हम प्याज को पीस लेते हैं और इसे पीसते समय पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। तो हमने बिना पानी यूज़ किए प्याज को पीस लिया है, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसी जार में हम टमाटर को ऐड करेंगे और इसे भी पीस लेंगे। टमाटर भी हमारा पीस चुका है। इसके बाद पनीर को भी पानी से छान करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप एक बार इस तरीके से पनीर मसाला बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना ना भूलें कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए अब हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो कढ़ाई में हमारा एक चम्मच के लगभग तेल बचा हुआ था तो उसमें हमने एक बड़ा चम्मच तेल और ऐड किया। इसके साथ ही हमने ऐड किया आधा चम्मच जीरा, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची, इसे हमने तोड़ करके लिया है। और साथ में ऐड करेंगे एक छोटी इलायची, चार लौंग और एक तेज़ पत्ता। इतने हमने खड़े मसाले लिए हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ लाल मिर्च के जगह हमने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ किया है। और इसे भूनने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर की प्यूरी, क्योंकि हमने कच्चा टमाटर यूज़ किया तो इसे हम सबसे पहले भूनेंगे। टमाटर को हमें इसी तरीके से लगातार चलाते हुए पकाना है। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना हो जाए। यहाँ आप देख सकते हैं टमाटर हमारा पकना शुरू हो गया है। अब धीरे धीरे इससे जो है तेल अलग हो रहा है। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड करेंगे दो हरी मिर्च, जिसे हमने बीच से कट कर लिया है, और इसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें अब हम ऐड कर देंगे प्याज का पेस्ट और इसे ऐड करने के बाद इसे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम चार से पाँच मिनट के लिए भुनेंगे।
प्याज को इस तरीके से मसालों के साथ मिक्स करते हुए हम पूरा सूखने तक पकाएँगे। इस सब्ज़ी को बनाते समय मसाले को अच्छे से भुनना बहुत ही ज़रूरी है। अगर मसाले हमारे अच्छे से नहीं भुनेंगे तो उसमें से मसाले का कच्चा टेस्ट आएगा। तो यहाँ हमारा मसाला लगभग भुन चुका है। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड करें। अगर आपको ये सब्ज़ी चावल के साथ खानी है तो आप थोड़ी ग्रेवी ज़्यादा रख सकते हैं और अगर रोटी के साथ खानी है तो आप पानी थोड़ा कम यूज़ करें। तो यहाँ पर हमने एक गिलास पानी ऐड किया है और इसे सबसे पहले हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक और साथ में ऐड करेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे मिक्स करके एक बॉईल आने देते हैं। जब इसमें बॉईल आना शुरू हो जाएगा तो उस स्टेज पे हम इसमें फ्राई किए हुए पनीर को ऐड कर देंगे। यहाँ हमने सारे पनीर मसाले में ऐड कर दिए हैं और इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाल आने तक हम पका लेंगे। सब्जी में उबाल आ चुका है। तो अब आप इस स्टेज पे आप देख लें कितना आपको ग्रेवी रखना है। अगर ग्रेवी कम रखनी है तो आप थोड़ा और सुखा लें, इसे गाढ़ा कर लें और अगर ग्रेवी रखनी है तो आप इस स्टेज पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। और यहाँ हमारी paneer ki sabji बन कर के रेडी है। तो अब आप चाहें तो इसे रोटी या पूड़ी के साथ सर्व कर दें या आप चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से पनीर मसाला बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।